So like as always physiotherapy या डीपीटी कह लें, इसका कोई भी जो स्पेसिफिक कंटेंट है वो यूट्यूब पे नहीं है। electrotherapy भी एक फिफ्थ सेमेस्टर का आपको टॉपिक है, एक्सरसाइज थेरेपी भी एक टॉपिक है, और बहुत से ऐसे टॉपिक्स हैं जो यूट्यूब और गूगल पे जिनके बारे में आपको कोई नॉलेज नहीं मिलेगी कि उसका पेपर कैसा होता है, वाइवा ऑस्पी कैसी होती है। तो मैं ये पूरी कोशिश कर रही हूँ कि जैसे ही मुझे हर सेमेस्टर का जो कंटेंट मिलता है मैं उसको यूट्यूब पर अपलोड कर दूँ, तो जो आने वाले जो स्टूडेंट्स हैं फ्यूचर में उनको ऐसी कोई प्रॉब्लम ना हो। अच्छा, आप भले इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश से हैं, कहीं से भी हैं, आप ये वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि हम सब का जो कोर्स कंटेंट है डीपीटी का जो सिलेबस है वो इंटरनेशनली सेम है, और जो बुक्स इंटरनेशनली यूज़ होती हैं, भले डीना गार्डर हो या गाइटन हो या बी डी चौरसिया हो, जो भी, वो सब जो है वो सेम है, हमें उनमें से ही पढ़ाया जाता है। तो इस चीज़ के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि ये वीडियो अगर आ, मैं पाकिस्तान से बना रही हूँ तो उसको आप नहीं देख सकते, आप उसको देख सकते हैं। और हमारा वाइवा ऑस्पी का जो तरीक़ेकार है बनाने का वो भी सेम ही होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये electrotherapy का वाइवा है और वाइवा किस तरीके का होता है आपको अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास बहुत सारा कोर्स कंटेंट है, electrotherapy का बहुत सारा डेटा है। आप सब कुछ एक दो दिन में रिवाइज़ करके नहीं जा सकते, क्योंकि एग्जाम्स के दो तीन दिन बाद ही आपके वाइवा स्टार्ट हो जाते हैं। हमारे यहाँ तो नेक्स्ट डे ही आपका वाइवा ऑस्पी होता है। स्टार्ट करते हैं, आपका टाइम ज़ाया किए बगैर। पहली जो डेफिनेशन वो पूछते हैं, जो हमारे पास जो बाहर के जो इन्विजिलेटर्स होते हैं वो पूछते हैं, वो ये पूछते हैं कि आप electrotherapy के बारे, थेरेपी के बारे में क्या जानते हैं। अब पहली चीज़ ये है कि आपने इंग्लिश में ही बताना है, इस चीज़ पर फोकस नहीं रखिएगा, आपने सही बताना है, आपने इस चीज़ पर फोकस रखना है, ठीक है। वो आपकी जो ज़बान है आप उसमें बता दें, बात समझा दें अपनी उनको। और इंग्लिश की मैं जो है वो थोड़ा सा वो फोकस करती हूँ कि इंग्लिश में बताऊँ, क्योंकि इसमें क्या होता है कि एक डेढ़ लाइन में आप अपनी पूरी बात बता सकते हैं, और जब हम अपनी ज़बान में बताने लगते हैं ना तो फिर वो बात लंबी से लंबी हो जाती है। तो definition for electrotherapy is the use of electrical energy in treatment of impairment of health and conditions of abnormal functioning. कि जब हमारी बॉडी में कोई एबनॉर्मल फंक्शनिंग हो जाती है या इम्पेयरमेंट आ जाती है हेल्थ में, तो हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल करके उसको ट्रीट करते हैं, इसको हम electrotherapy बोलते हैं। अब इलेक्ट्रिकल मोडालिटीज़ के वो फिर नाम पूछते हैं आपसे, तो इसमें जो तीन सबसे फेमस हैं और जिसमें सबसे ज़्यादा फेमस जो है वो टेंस है। तीन है टेंस, एक इन्फरेंशियल इंटरफेरेंशियल करंट और एक है गैल्वेनिक करंट। टेंस की वो फुल फॉर्म लाजमी पूछते हैं, तो पढ़ के जाना, transcutaneous electrical nerve stimulation. Application of electrotherapy क्या मतलब electrotherapy हम किन किन इश्यूज़ पर दे सकते हैं वो आपसे पूछेंगे, तो आपने एटलीस्ट तीन ऑप्शन बताने हैं, क्योंकि इसके दो से तीन नंबर होते हैं सवाल के। Sports injury, lower back pain, fracture, pain management, blood flow increase. Blood flow मत बोलना, सिर्फ ब्लड फ्लो के साथ इंक्रीज ज़रूर बोलना। अच्छा, रिहेबिलिटेशन के फेजेस कौन से होते हैं? रिहेबिलिटेशन के तीन फेज़ होते हैं। फेज़ वन जिसको हम एक्यूट फेज़ बोलते हैं, जो शुरू के दो दिन से चार दिन तक का चलता है, दो दो से तीन दिन तक का जो है वो चलता है, ठीक है, दो से तीन दिन का होता है एक्यूट फेज़। दूसरा होता है सब एक्यूट फेज़, जो आपका तीन से तीन दिन से लेके दो हफ्ते तक चलता है, फोर्टनाइट तक चलता है, यानी तीन दिन से दो हफ्ते तक, seventy eight hours to two weeks तक। और जो तीसरा फेज़ होता है उसको इंटरमीडिएट फेज़ बोलते हैं, जो छः महीने तक रहता है। बेसिकली जो तीसरा फेज़ है हम उस तक तब पहुँचते हैं जब हम जो फ्रैक्चर वगैरह से जूझ रहे होते हैं। तो कितने फेज़ होते हैं? एक एक्यूट फेज़ होता है, एक सब एक्यूट फेज़ होता है और एक इंटरमीडिएट फेज़ होता है। वो टाइप ऑफ मोडालिटीज़ हम क्या यूज़ करते हैं, हम कौन सी मोडालिटीज़ इस्तेमाल करते हैं? तो वही बात कि आपने कम से कम दो से तीन तो लाजमी बताने हैं, क्योंकि इसके नंबर होते ही हैं, इतने होते हैं लाजमी। तो और ये बात ऐसा नहीं है कि आपका वाइवा में ही आ जाए, या आपको रिटर्न में भी पूछ सकते हैं कि type of modalities of electrotherapy, तो वो आपने फिर बतानी है। एक होती है क्रायोथेरेपी, एक होती है थर्मोथेरेपी, एक होती है electrotherapy, एक होता है मैकेनिकल, दूसरा होता है कॉन्ट्रास्ट थेरेपी। क्रायोथेरेपी में क्या होता है, आइस पैक्स होते हैं, आइस मसाज होता है, वर्लपूल बाथ होता है और स्प्रेज होते हैं। Ice packs, ice massage, whirlpool bath और स्प्रेज, इन सब का एक काम होता है कि ये आप वेजो कंस्ट्रक्शन कराकर उस तरफ ब्लड फ्लो को रोककर जो सूजन वाला जो पेन होता है जिसमें हमें गरम गरम और तकलीफ़ महसूस हो रही होती है चुभने जैसी, उसको कम करते हैं, ठीक है ना। वेजो कंस्ट्रक्शन होती है सायरोथेरेपी, क्रायोथेरेपी में, ठीक है। थर्मोथेरेपी में क्या होता है, moist heat pack, whirlpool bath और ultrasound होता है। इसमें क्या होता है पूरे में हीट पैक वगैरह इस सब में, इसमें वेजो डायलेशन होती है, ठीक है। तो इन्फ्लामेशन उससे भी कम होती है। Electrotherapy में आयनोटोफोरेसिस होता है, मैकेनिकल में हम मसाज देते हैं, मोबिलाइजेशन और मैनिपुलेशन करते हैं, और कॉन्ट्रास्ट थेरेपी में हीट पैक भी लगाते हैं, फिर कोल्ड पैक भी लगाते हैं। अक्सर जिनके जॉ लॉक हो जाती है ना, जॉ अगर अखरोट तोड़ते हुए या हड्डी तोड़ते हुए दांत जबड़ा जब गया और आप दांत नहीं खोल पा रहे हो, तो इसी एरिया में आपका जो टी एम जे जॉइंट है, यहाँ पर आपने थर्टी सेकेंड्स के लिए कोल्ड पैक लगाना है, थर्टी सेकेंड्स के लिए वो हॉट पैक लगाना है, इस तरह करके। और आपने हर थर्टी सेकेंड्स के जो बीच में दस सेकेंड का गैप रखना है, लाइक सेवेंटी सेकेंड्स की एक सेशन होगा आपका। इस तरीके के आपको तीन सेशंस करने हैं। तीस सेकेंड आपने कोल्ड पैक लगाया, दस सेकेंड आपने कोशिश की अपने मुंह को खोलने की, फिर आपने हॉट पैक लगाया, फिर आपने रेस्ट किया, फिर दोबारा से सेम जो है वो दो से तीन दफ़ा जब आप ये प्रोसीजर अप्लाई करते हैं कॉन्ट्रास्ट थेरेपी का, तो इससे बहुत मैजिकल रिजल्ट्स आते हैं। उसी वक्त जो है वो आपका जो लॉक है वो खुल जाता है, ठीक है। तो एक ये थेरेपी होती है। तो कितनी हो गई, पाँच हो गई, एक क्रायोथेरेपी, एक थर्मो, एक इलेक्ट्रो, एक मैकेनिकल और एक कॉन्ट्रास्ट थेरेपी। इसके अंदर होता क्या है, ये आपने चीज़ें याद रखनी है। इंडिकेशंस क्या होती है electrotherapy की, मतलब इंडिकेशंस यानी कि हमने कब देना होता है और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हमने कब नहीं देना होता। इंडिकेशन में हमारे पास एक्यूट पे एक्यूट स्प्रेन आता है, स्ट्रेन आता है, कंटेंशन कंट्यूशन आती है, स्पेज़म आता है, इन्फ्लामेशन आता है। तीन चीज़ें आपने याद रखनी है, स्पेज़म, इन्फ्लामेशन और एक्यूट स्प्रेन याद रख लेंगे तो आंसर हो गया आपका। कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या है electrotherapy की, आ, किस रीज़न में हम कब जो है वो हम नहीं देते, सर्कुलेटरी डिस्टर्बेंस में भी नहीं देते और हाइपर सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी में भी नहीं देते, और अगर किसी को पेसमेकर लगा हुआ हो तब भी हम उसको नहीं देते। यानी सर्कुलेटरी डिस्टर्बेंस हो नहीं देनी, हाइपर सेंसिटिविटी हो तब भी नहीं देनी। What is thermotherapy? Thermotherapy क्या होती है? Heat therapy also called thermotherapy, या जब हम किसी इंजरी को ठीक करने के लिए थर्मोथेरेपी का इस्तेमाल करते हैं या हीट का इस्तेमाल करते हैं तो उसको हम थर्मोथेरेपी कहते हैं। Heat therapy is also called thermotherapy. Thermotherapy is used in most sub acute injuries. यानी सब एक्यूट इंजरीज कौन सी हमने बोली थी सेकंड फेज़ में क्या था कि तीन दिन से लेकर दो हफ्ते तक जो आपकी इंजरी चलती है, जिसमें स्वेलिंग भी होती है, नीला भी पड़ जाता है, उसमें जो हम थर्मोथेरेपी यूज़ करते हैं ना, हम वो कहते हैं ना कि टकोर कर लो, वो गर्म करके कपड़ा उससे करते हैं हम, कभी हम अपनी आँख में भी कुछ चला जाता है तो हम करते हैं, वो वाली चीज़ है। फिजिकल प्रिंसिपल्स ऑफ हीट कौन कौन से होते हैं? चार होते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन और कन्वर्जन। आपने इसी तरतीब से याद रखना है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन और कन्वर्जन। डिफाइन कंडक्शन, कंडक्शन। अच्छा, ये सवाल लाजमी करेंगे कि कंडक्शन और कन्वेक्शन में क्या डिफरेंस है, प्लीज़ इसको याद रखिएगा। What when heat is transferred from warmer object to cooler one. Conduction क्या होती है कि जब हीट जो है वो वार्मर से कूलर की तरफ जाए तो वो कंडक्शन होती है। जैसे कि मॉइस्ट हीट पैक गर्म होता है, फिर उसकी एनर्जी आपके जो ठंडा आपका जो लेग है उसमें ट्रांसफ़र हो जाती है, तो ये होता है कंडक्शन, जैसे इलेक्ट्रिक हीटिंग पैड्स होते हैं, ठीक है। अब कन्वेक्शन क्या होती है? Transference of heat through movement of fluid fluids और गैसेज, कि हीट जब किसी फ्लूइड और गैस के थ्रू ट्रांसफर हो उसको हम कन्वेक्शन बोलते हैं, जैसे वर्लपूल बात बात में होता है। डिफाइन रेडिएशन। रेडिएशन क्या है? Heat energy is transmitted through empty space. Heat energy जब एम्प्टी स्पेस के थ्रू ट्रांसफ़र हो तो उसको हम कहते हैं रेडिएशन, जैसे इंफ्रारेड इंफ्रारेड हीटिंग और अल्ट्रा वायलेट थेरेपीज। दूसरा, divine define conversion, the generation of heat from another energy from such as sound electricity, यानी किसी दूसरी एनर्जी से जब एनर्जी हीट जनरेशन हो उसको हम साउंड इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं, जैसे ultrasound थेरेपीज और diathermy. ओके, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स क्या हैं हीट के? मसल स्पेजम को कम करता है, पेन को कम करता है, जॉइंट स्टिफनेस को कम करता है, ब्लड फ्लो बढ़ाता है और रेंज ऑफ मोशन को भी बढ़ा देता है, ठीक है। Cryotherapy, define cryotherapy. Cryotherapy means treatment using low temperature. Cryotherapy यानी हम लो टेम्परेचर का इस्तेमाल करके किसी चीज़ का ट्रीटमेंट करें, किसी मर्ज़ का ट्रीटमेंट करें, उसको हम क्रायोथेरेपी बोलते हैं। अब इसकी एप्लीकेशंस क्या होती हैं? Cool packs, cold bath, vaporizing spray, ice massage. जैसे हम बाम भी यूज़ करते हैं ना, भाप लेते हैं, बाम यूज़ करते हैं, स्प्रे आती है, वो वाला हिसाब किताब। क्रायोथेरेपी में हम ठंडी चीज़ को या लो टेम्परेचर को इस्तेमाल करके थेरेपी करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, उसको हम क्रायोथेरेपी बोलते हैं। इसमें हमें cold pack, cold bath, vaporizing spray और आइस मसाज इस्तेमाल करते हैं। That's special consideration, precaution, warning of cryotherapy. कौन सी स्पेशल कंसिडरेशन होती हैं, प्रिकॉशंस होती हैं, वार्निंग्स क्या है कि हम किस कंडीशन में हमने नहीं करनी। तो पहला ये कि open wounds, infected, damage tissue पे आप क्रायोथेरेपी नहीं कर सकते। अब आप सोचो ना कि एक खुला हुआ ज़ख्म है, उस पर कोई पट्टी कुछ नहीं है, दिख रहा है वो साफ, और या फिर एक इन्फेक्शन है या कोई टिश्यू है फट गया है, डैमेज है, उसके ऊपर आप बर्फ़ नहीं लगा सकते, ठीक है।
कार्डियक डिजीज़ वाले को भी आप ये चीज़ नहीं दे सकते। कार्डियक डिजीज़ जब भी होती है जब वेजो कंस्ट्रक्शन हुई हुई होती है ऑलरेडी, खून सही से फ्लो नहीं कर रहा होता। अगर उस पर आप फिर आप ठंडा टेम्परेचर दे, लो टेम्परेचर दे देंगे, मज़ीद वेजो कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन हो जाएगी तो फिर आपको नुकसान है। और स्किन हाइपर सेंसिटिविटी उनको भी नहीं दे सकते आप जिनको हाइपर सेंसिटिविटी है, तो वहाँ से स्किन में जल जाएगी स्किन आइस से, और आइस का जला हुआ आग के जले हुए से ज़्यादा ख़तरनाक होता है, वो जल्दी से ठीक नहीं होता। और कोल्ड बर्न, ठीक है, ये हो गई आपकी चार चीज़ें। कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है क्रायोथेरेपी की? एक्यूट फेब्राइल इलनेस, वेजोस्पैज्म किन को नहीं देनी, ठीक है, मतलब किस कंडीशन में नहीं देनी, एक्यूट फेब्राइल इलनेस में नहीं देनी, वेजोस्पैज्म में नहीं देनी, कोल्ड यूटिकेरिया में यूट्रिकेरिया में नहीं देनी, और क्रायोलोबोमेनिया में भी नहीं देनी, ठीक है। अब ये नाम थोड़े से मुश्किल हैं और ये पूछते भी लाजमी हो, तो थोड़ा सा रट्टा लगा के चले जाना, कोई सी नहीं है। Type of currents, define electro electrotherapy currents. Electrotherapy current में हम कौन से करंट इस्तेमाल करते हैं? Produce wave form. Wave form refers to shape, direction and amplitude. कौन से करंट इस्तेमाल करते हैं? जो वेव फॉर्म की, जो वेव की शक्ल में, वेव फॉर्म की शक्ल में प्रोड्यूस होते हो करंट, जिनकी शेप हो, जिसकी स्पेसिफिक शेप, डायरेक्शन और एम्पलीट्यूड हो। कौन से टाइप के करंट्स? डायरेक्ट और alternating current. Direct current source आती है, सोर्स से करंट आता है, डायरेक्ट सोर्स पे चला जाता है, बीच में कोई उसके अंदर उसको अल्टरनेट कम या ज़्यादा करने वाला नहीं होता, ठीक है। Define direct current, flow is one direction called direct current, जिसका जिसके यूनिट डायरेक्शनल फ्लो होता है उसको हम डायरेक्ट करंट बोलते हैं। और अल्टरनेटिंग करंट वो होता है the flow of electron reverse in direction once each cycle, ठीक है। एक साइकिल के बाद जो डायरेक्शन है करंट की वो चेंज हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। स्पेशल कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या electrotherapy की? Pacemaker, pregnancy near near malignancies, non united fracture, you fracture अभी तक ठीक नहीं हुआ वहाँ पर नहीं कर सकते, पेस मेकर भी नहीं कर सकते, प्रेगनेंसी भी नहीं कर सकते। अच्छा, define iontophoresis. It is a process which in which chemical it is a process which chemical in which chemical ions are transported through the intact skin by an electrical current, ठीक है। इस प्रोसेस में हम आयंस जो है वो इंटैक्ट स्किन के थ्रू जो है वो आयंस के थ्रू जो है इलेक्ट्रिकल करंट जो है पहुंचाते हैं, दैट्स इट. और ये तो था वो पूरा हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मजीद शेयर करती हूँ। अल्लाह हाफिज़, take care, stay blessed. Electrotherapy का था इंपॉर्टेंट था, हर साल आता है, ख्याल रखिएगा और उसको पढ़ के ज़रूर जाइएगा। Thank you.